ये बात सबको पता है कि शुड कब आता है, पर ये बहुत कम लोगों को पता होता है कि शुड हैव कब आता है। अब मैं शुड हैव के बारे में आपको बता रहा हूं, सीखने के लिए आपको दो मिनट सुनना होगा। सुनिए, कितने सारे ऐसे काम हैं जो हमने पास्ट में, जिनको करने का हमें मौका मिला, मिला मौका हमें करने को, पर नहीं किया हमने। काम करने लायक भी था, किया ही नहीं। जैसे कोई व्यक्ति को पूरे स्कूल टाइम में बार बार कहा गया कि पढ़ भाई, पढ़ ले, पर नहीं पढ़ा। कहने वाले कहते रहे पर उसको रत्ती भर फर्क नहीं पड़ा, नहीं पड़ रहा। पर आज लाइफ में आगे चल के जब खुद के बच्चे हो गए तो पता चलता है पढ़ाई का महत्व क्या है। आज मन में फीलिंग आ रही है गलत किया। ऐसा ही होता है, यही शुड हैव है। कैसे है एग्जाम्पल से फील करना। ऐसे कितने सारे काम हैं जो होने चाहिए थे पर हमने नहीं किए, और आज फील होता है कि हमें करना चाहिए था। आज फील होता है कि यार मुझे करना चाहिए था। यहीं पे और सुनिए सर, कुछ ऐसे काम थे जो नहीं करने के थे पर किए, और आज गलती होने के बाद फील होता है कि यार नहीं करना चाहिए था। ये दोनों सेंस को बोलने के लिए आपके बोर्ड पे एक शब्द लिखा है शुड हैव, उससे इन दोनों सेंटेंस को फील करवाता हूं। कोई भी ऐसा काम जो आपने पास्ट में नहीं किया पर आज ऐसा लगता है कि मुझे करना चाहिए था, तो उसको English में कैसे बोलेंगे? उसको शुड से नहीं बोलेंगे सर, क्योंकि शुड हमेशा वो काम दिखाता है जो हमें आज करने चाहिए, प्रेजेंट में। आज कुछ भी मुझे करना चाहिए तो वो शुड है। जैसे अगर मुझे लगता है कि मुझे पढ़ना चाहिए, मेहनत से पढ़ाई करनी चाहिए, तो पढ़ने की English है स्टडी और मेहनत से पढ़ने की English है स्टडी हार्ड। तो मुझे लगता है कि मुझे मेहनत करके पढ़ना चाहिए, कब? अब। तो कोई भी ऐसा काम जो आपको लगता है कि अब आपको करना चाहिए तो उसमें शुड लगा दो। आप अपने लिए कहीं ना कहीं आए हैं। अब इस सेंटेंस में देखिए, हम किसी भी तरीके से हैव नहीं लेके आएंगे, क्योंकि इस काम को लेकर हम ये कहना चाह रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए, आई शुड स्टडी हार्ड। अब मेरा दोस्त मेहनत करके पढ़ता रहा, मैंने किताब को ढंग से हाथ भी नहीं लगाया, हम दोनों के पेपर हुए, अब रिजल्ट आया है आज, वो पास मैं फेल, और उसको पास और अपने आप को फेल देख के मेरे मन में सच में फीलिंग आ रही है, गलत किया तूने प्रदीप, मौका तो मेरे पास भी मेहनत करके पढ़ने का था पर मैं नहीं पढ़ा, और मुझे आज लगता है कि मुझे पढ़ना, सर बताइए पढ़ना चाहिए या चाहिए था, आज या तब, प्रेजेंट या पास्ट। और जब किसी भी काम को लेकर पास्ट में सोचते हैं कि पास्ट में होना चाहिए था, तो फिर शुड नहीं गाइस, फिर शुड नहीं, शुड हैव, वहां शुड हैव आता है, वहां शुड हैव आता है। करना मुझे चाहिए था तो आई शुड हैव. एक और बात ध्यान रखना सर, शुड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ट्रू है, आने भी चाहिए, पर शुड हैव में ये जो हैव है, जो ये हैव है वो एक्चुअल में वर्ब की थर्ड फॉर्म के लिए आता है।
इस हैव को हम वर्ब की थर्ड फॉर्म के लिए लगाते हैं। तो ध्यान रखना बेटा, जो भी काम मुझे करना चाहिए था उस काम को मैं फर्स्ट फॉर्म से नहीं लिखूंगा। अब जरा सोचिए, स्टडी की फॉर्म देखिए, स्टडी स्टडिड स्टडिड, फिर से देखिए स्टडी स्टडिड स्टडिड, तो ये थर्ड फॉर्म स्टडी। जैसे go went gone, gone third form है। तो जब भी मैं शुड हैव से पास्ट के किसी काम को लेकर सलाह दूंगा तो हैव होने की वजह से जो भी काम मुझे करना चाहिए तो उसकी थर्ड फॉर्म ले आएंगे। और मेहनत के लिए तो हार्ड बढ़ाते ही है। किसी भी काम के बाद में आप हार्ड लगा दो तो उसका मतलब मेहनत के होने के सेंस है। एक बार सेंटेंस मेरे साथ पढ़ें sir, I should have studied. एक बार ये वाला बोलना, अगर मैं कहूं कि मुझे मेहनत से पढ़ना चाहिए तो English बोलेगी, पर जैसे मैं कहूं कि मुझे पढ़ना चाहिए था तो बात कब की, पास्ट की। तो I should या should have, I should have studied hard. मैं आपको दो विकल्प देता हूं बच्चों, बेटा ग्रामर की एक इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको दो विकल्प देता हूं, आप दोनों में फील करके देखना सर। आप क्या कहते हैं, I should not have bought या आई शुड हैव नॉट? बेटा मना करने के लिए क्या लगता है? हाँ जी बेटा, एक बात हमेशा याद रखेंगे कि मना करने वाला नोट है ये हमेशा मॉडल के साथ लगता है। तो ये हैव में तो नोट नहीं आएगा पर ये मॉडल में जरूर आएगा। तो जो भी सेंटेंस आपका मॉडल का है और उसमें नॉट लगाना है तो नॉट हैव में नहीं बल्कि मॉडल में लगेगा बेटा। ये हैव केवल यहां पे पास्ट में होने की फीलिंग दे रहा है। मैं रिपीट कर रहा हूं, शुड के बगल में जो हैव है ये हमें साफ साफ दिखाता है कि घटना पास्ट से जुड़ी है, इसलिए यहां पे हैव लगा है। तो जो जो सेंटेंस आपके मॉडल के होते हैं ऐसे सेंटेंस में जब जब आप नोट लगाएंगे तो वो नोट हमेशा मॉडल के साथ लगेगा, हैव के साथ नहीं। ऐसे और भी कुछ वर्ड्स हैं बेटा जो मॉडल्स में आते हैं पर जब वो पास्ट की तरफ जाते हैं तो अपने साथ हैव लेके जाते हैं। सेंटेंस देखिए कैसे दिखा sir, I should not have bought, और फिर उसके बाद जो चीज खरीदनी नहीं चाहिए थी उसका नाम, I should not have bought laptop, मुझे लैपटॉप नहीं लेना चाहिए था। Sir everybody yes no? Sir एक बार फिर बताइए, कोई भी काम करना चाहिए तो शुड, नहीं करना चाहिए? हाँ जी बेटा, पर कोई भी काम अगर पास्ट में करना चाहिए था और नहीं करना चाहिए था, आर you sure?